इस वक्त मौजूद हैं हम छताई कला गांव में, जो शाहगंज विधानसभा के अंतर्गत यह गांव आता है। हम इस गांव में आए थे तो हमने देखा कि इस गांव में जो हमारी शिक्षा व्यवस्था है, हमारे भारत की शिक्षा व्यवस्था तकरीबन दो साल से कोरोना महामारी के चलते वो उसमें काफ़ी गिरावटें आई, क्योंकि बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे थे, तो इसलिए इनको समस्या हो रही थी। अभी भी ये महामारी चल रही है जिससे कि स्कूल कॉलेज सब बंद है और हमारा जो ये भविष्य है एक तरह से एक अंधेरे की तरफ जा रहा था। अगर कंटिन्यू दो साल तक शिक्षा ना मिले लोगों को, इसकी इसको रोक दिया जाए तो जो भी लोगों को, इन बच्चों को जो आता था वो भी भूल गए होंगे। लेकिन एक, एक तरह से ये समाज में एक मुहिम, हमने छताई कला की बात कर रहे हैं सिर्फ, अभी तक हमने कहीं नहीं देखा, लेकिन छताई कला की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे हमने दो लोगों को ऐसा देखा, अभी हमने एक लोग से बात की और एक हमारे सामने हमारे बगल मौजूद हैं। ये फ्री निःशुल्क बच्चों को शिक्षा दे रही हैं। ये बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे थे, इनके मन में आया कि भाई जो बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, अगर इनकी शिक्षा में रुकावटें आ रही हैं तो इसको हम जारी रखें। चलिए इनसे हम बात करेंगे और ये संदेश क्या देना चाहती हैं और लोगों से। जी, नाम आपका क्या है?
सर हमारा नाम लक्ष्मी। हम छताई गांव से हैं।
लक्ष्मी, आपका भी नाम है लक्ष्मी, उनका भी नाम है।
हाँ सर हम पड़ोसी हैं।
अच्छा अच्छा, चलिए बहुत अच्छी बात है। नाम तो इन लोगों का लक्ष्मी है, लेकिन काम कर रही है सरस्वती का। देख लीजिए बच्चों के भविष्य को किस तरह से ये सुधारने का प्रयास कर रही हैं। जी, लक्ष्मी नाम है आपका।
हाँ सर हमारा नाम बस सर एक महीने से।
कब से आपने ये शुरू किया बच्चों को पढ़ाना? एक महीने से।
हम्म।
क्या क्या पढ़ाती हैं आप यहाँ पे बच्चों को?
बच्चे से ही पूछ लीजिए सर।
क्या पढ़ाती हैं बताओ मैडम जी, क्या पढ़ाती हैं? क्या पढ़ाती बाबू मैडम जी, क्या पढ़ाती बताओ हमके।
पहाड़ टेबल पढ़ाती हैं और जो है गिनती पढ़ाती हैं और कस कबूतर A B C D.
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, मतलब जो भी है।
इंग्लिश मीडियम भी पढ़ाती हैं सवाल भी।
अच्छा अच्छा, इंग्लिश भी पढ़ाती हैं। हाँ, क्या पढ़ाती है बाबू बताओ मैडम जी, क्या पढ़ाती हैं बताओ। हाँ, सवाल ववाल बताओ थीन मैडम जी, सवाल बताओ थीन ना।
बोलो बोलो मारेंगे नहीं।
और क्या पढ़ाओ थीन? हिंदी पढ़ाओ थीन?
बोलो सब लोग जोर से।
हाँ हाँ
गिनती पढ़ावत हिन ए.बी.सी.डी पढ़ावत हिन क ख ग घ पढ़ावत हिन।
हाँ, सब पढ़ाओ थीन ना। अच्छा जी जी, ये मतलब कितनी क्लास के बच्चे हैं यहाँ पे? जैसे हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, मतलब सात आठ तक ये बच्चे हैं यहाँ पे।
सर दो तीन एक सात पाँच यही सब हैं। हम्म हाँ सर।
हाँ हम्म, मतलब एक तरह से इनको जो छोटे बच्चे बेसिक नॉलेज आप दे रही हैं उनको। हाँ जी, कहाँ से, इधर थोड़ा सा सामने आइए आप।
हाँ हाँ सर हाँ।
हाँ, कहाँ से आपके मन में आया ये, कहाँ से आपको प्रेरणा मिली कि बच्चों को इस तरह से?
सर लॉकडाउन के वजह से घर पे बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं जो आता था वो भी भूल गए हैं तो इसके वजह से हम लोग सोचे कि क्यों ना घर पे ही एक डेढ़ घंटा कोचिंग कराएँ क्योंकि घर पे ऐसे फालतू बैठे हैं पढ़ लिख के तो कुछ ना तो कुछ बच्चों को नॉलेज दिया जाए तो अच्छी बात।
हम्म हम्म जी जी, वैसे आप आपने कहाँ तक पढ़ाई की है?
सर बस हाई स्कूल तक।
आपने हाई स्कूल,
हाँ सर हमने हाई स्कूल तक पढ़ाई की है।
देख लीजिए हाई स्कूल ये पढ़ी है, लेकिन आज के गांव में जिस तरह से आ, हमारी साक्षरता दर बढ़ी है, पढ़े लिखे लोग ज़्यादा हो गए हैं, कम से कम तो बीए किया हुआ हर गांव में लगभग आपको 90 परसेंट लोग मिलेंगे और उसके ऊपर की तो बात कीजिए मत, एमए और एमएड, पीएचडी, बीएड करके सब बच्चे गांव में लोग घूमते हैं। लेकिन देख लीजिए हाई स्कूल दसवीं तक पढ़ी हुई हैं और इनकी सोच देख लीजिए कि हम ये तो खुद पढ़ नहीं पाई, लेकिन देख लीजिए कोरोना महामारी के चलते जो हमारे बच्चे स्कूल तक नहीं जा पाए, इनकी शिक्षा व्यवस्था में गिरावटें आई, ये बच्चे पढ़ नहीं पाए, उनको ये हमारे समाज को शिक्षा के मामले में सुधारने का प्रयास कर रही हैं। इनको तो सबसे पहले हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि जो ये समाज में ये मुहिम चला रही हैं।
सर हमारे सर हम तो यही सोचते हैं हर एक गांव में हर एक गली में हर एक मोहल्ला में यही किया जाए तो अपना देश आगे बढ़ सकता है।
और क्या संदेश देना चाहती हैं लोगों को? जी देख लीजिए दसवीं तक पढ़ी हुई हैं और इनकी ऐसी सोच है।
सर हम लोग तीन लोग हैं पढ़ाते हैं एक हमारे इधर गांव की हैं मोहल्ले में वो भी पढ़ाती हैं बस्ती की हैं।
देख लीजिए आप लोग तो सिर्फ कहते हैं कि हमने बीए कर रखा, हमने एमए कर रखा, बीएड कर रखा है, लेकिन आपने कर रखा है सिर्फ और फालतू का आप घूमते हैं। लेकिन देख लीजिए किस तरह से हमारे समाज को सुधारने का प्रयास कर रही हैं। इसके लिए हम उन इनको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। और ये तो संदेश दे चुकी हैं और हम भी ये संदेश दे चुक देते हैं लोगों को, गांव के समाज के लोगों को कि जो भी शिक्षा के स्तर में अगर हमारे देश में सुधार कर सके तो बहुत बेहतर होगा। क्योंकि हम आपको फिर बता देते हैं, ये सबको पता है, हमको ही नहीं हर पूरी दुनिया को पता है कि कोरोना महामारी के चलते काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है लोगों को। दोस्तों हमारे चैनल पे आप अगर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह से खबरें पाने के लिए धन्यवाद।